हेलो व्यूअर्स, नमस्कार। आज मैं आपके लिए लाई हूँ गोभी मटर का pulao. वैसे तो pulao कई तरह से बनते हैं, लेकिन हम आज यहाँ पर बनाने जा रहे हैं गोभी और मटर का। देखेंगे किस तरह से बनाते हैं। आज देखिए हम ना गोभी और मटर का pulao बनाने जा रहे हैं। किस तरह क्या क्या सामग्री चाहिए इसके लिए। इसके लिए मैंने पहले चावल को भिगो दिया है आधा पौन घंटे के लिए। मैंने एक बाउल लिए हैं, एक बाउल से कम है, जो फूल के एक बाउल हो गए हैं। और ये मटर लिए हैं मैंने थोड़े से, और एक प्याज लिया है बड़ा जिसमें, और ये हल्दी पाउडर है आधा चम्मच के करीब, और ये आधा से कम मैंने वो गरम मसाला लिया हुआ है, और मिर्ची पाउडर ली है मैंने आधा चम्मच से कम, जो ताकि हम लोग गरम मसाला भी यूज़ करेंगे, हरी मिर्ची भी डालेंगे, इसलिए इसको हम ध्यान में रख के मिर्ची डालेंगे। और ये मैंने एक चम्मच नमक लिया है, और हरी मिर्ची ली है मैंने एक बड़ी, और ये अदरक इस तरह से काट के लिया है, इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। इसको भूनेंगे तेल में। और ये मैंने गरम मसाला लिया है खड़ा, जो तेज पत्ता लिया है, एक डोंडा इलायची ली है, और ये पत्थर फूल आता है गरम मसाले में, उसको लिया है मैंने, जो pulao में डलता है। और ये दालचीनी का टुकड़ा लिया है मैंने एक, और दो तीन लौंग ली हैं, और काली मिर्ची ली है चार पांच, और जीरा और एक हरी इलायची, ये सब हम डालेंगे इसमें। और ये मैंने गाजर और शिमला मिर्ची ली है, थोड़ी थोड़ी काट लें इस तरह से, और टमाटर लिए हैं एक, और ये गोभी का फूल लिया है। और हमें दो बड़े चम्मच घी चाहिए बनाने के लिए। आप चाहें तो तेल में भी बना सकती हैं। देखेंगे अब हम किस तरह से बनाते हैं। ये देखिए, घी डाल दें एक बड़ा चम्मच। एक तरफ मैंने पानी उबालने रख दिया है। चावल में हम उबला हुआ पानी इस्तेमाल करेंगे। अब हम इसको गर्म हो जाए फिर छोकेंगे। देखिए तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे, जीरा और ये सब। अगर ये पत्थर फूल आपको नहीं मिले तो कोई बात नहीं, जो अवेलेबल हो वही डालें। अब हम अदरक डाल देंगे। अदरक को थोड़ा सा सोते कर लेंगे। आप चाहें तो लहसुन भी डाल सकती हैं। और हरी मिर्ची डाल देंगे।
सब्जी आप और भी अपने मनपसंद डाल सकती हैं pulao में, वैसे ज़्यादा ना डालें। देखिए इसको गुलाबी होने तक प्याज को भून लेंगे। ये देखिए प्याज भुन गई है। अब हम इसमें सब्जियां डाल देते हैं। सब्जियों को भी थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे इसमें। अब हम सारे मसाले डाल देंगे, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला पाउडर और हल्दी और नमक स्वादानुसार, टमाटर भी डाल देंगे। अब चावल डाल देंगे इसमें। इसको हल्के हाथ से चलाएं, चावल टूटे नहीं। हमने जो पानी उबाल के रखा है एक तरफ, उसको डाल देंगे। मैंने जिस नाप से चावल लिए हैं उसी नाप से डबल पानी लिया है। पहले हम इसको अच्छी तरह उबलने उबाल आने देंगे, फिर हम कुकर का ढक्कन लगाएंगे। अभी जब इसका पानी कम हो जाएगा तब हम इसको ढक्कन लगाएंगे, तब तक उबालेंगे। ये देखिए अब इतना पानी रह जाए तब हम इसका ढक्कन लगा देंगे हल्के से। एक सीटी ले लेंगे अब हम।
ये देखिए एक सीटी हो गई है। अब हम इसकी गैस निकल जाए जब तब खोलेंगे इसको। अब इसको खोल लेंगे तो इसकी भाप निकल जाए जब खोलें। और इस इसमें हम एक चम्मच घी डाल देंगे ऊपर से। इसको हल्के से या तो चम्मच के पीछे, कलछी के पीछे से चलाएं या ऐसा कुछ ले लें तो उससे चलाएं। खिला खिला pulao बनेगा। तो देखिए अब हम प्लेट लगा देते। ये ये देखिए pulao तैयार है गोभी मटर का। अब हम इसमें हमने थोड़ी सी प्याज तल के रखी है, इसको मैं गार्निश में डाल दूंगी, इससे गार्निश करूंगी। ये देखिए हमारा pulao तैयार है। खाएं, खिलाएं और मौज मनाएं।